Hello everyone, well, आज हम उस टॉपिक पर बात करने वाले हैं, जो बहुत कमन है, हम सब जानते हैं, बट कभी-कभी हम भूल जाते हैं, और वो है शुक्र, शुक्र करना बहुत-बहुत-बहुत-बहुत जरूरी है, जिस एक्जाम्पल, जब दुनिया में, जब कोई दुनियावी चीज ह हमारे लिए कर देता है, हम कितना और शुक्र करते हैं, उसका सामने तो थाइं कि उनका हाथ लेकर भी चुमलेते हैं, गली लग जाते हैं, खुशी से पागल हो जाते हैं, कुदी मारने लगते हैं, चार लोगों को फोन करते हैं, यह मेरा काम हो गया, और साती साथ कभी-कभ जुबानी तो कहते ही है बट फिर उन्हें फोन पर हम कहते ही है बट फिर हम उन्हें उन्हें मेसेज़ लिखते हैं लंबे कि you know how grateful I am for you to do this फलाना फलाना उसके बाद हम और शुकर जाहिर करने के लिए you know flowers भीजते हैं लोगों को कैसे शुकर करते हैं बस उसी तरह हमें लोगों का भी शुकर हर चीज पे करना चाहिए बट बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि वह आपके दिल को नरम रखता है वह आपको ज्यादा हमें अल्ला का शुकर करना चाहिए कि you know उन्होंने हमें इतना कुछ नवाजा है चाहिए वो हमारी अच्छी फैमिली हो घर हो कपड़े हो काम हो और बहुत सारी चीज़े हम जिन्दा है हम अलहम्दुला हमारे दो हाथ दो पैर है और इंसान जो भी इस सिटुएशन में कोई चीज उपर नीचे भी आपकी लाइफ में आपको अल्ला का शुकर करना चाहिए बिकुज यू नो यह बहुत ज्यादा जरूरी है और जैसे इंसान शुकर पसंद करता है और अल्ला ने इंसान में यह शुकर वाली चीज क्यों दाली है क्योंकि अ अल्ला चाहता है कि इंसान हमेशा नरम रहे और इंसान के बीच में महबबत रहे इसलिए शुकर करो कि शुकर भी एक अच्छे अखलाकों में से एक अखलाक है जो अल्ला बहुत पसंद करता है तो आप बस नमास पड़े अल्ला से शुकर करे हर चीज का जो उसने आपको न एक बॉच्मन भी अगर आपके लिए डोर कर देता एक मुस्कुरा के उससे थांक्यू बोल दीजिए और वो इतना खुश हो जाएगा कि बस तो हमें एक अच्छा इंसान बनना है हमें ये शुकर का अखलाक हमारे अंदर डालना है और लोगों के खूब मदद आना है